एवरीवन, कल हमने conservation of forest and wild life के बारे में जाना था कि हम किस प्रकार से जान जीव जंतुओं और जो जंगल हैं उनको, उनका कंजर्वेशन करते हैं। आज हम बात करेंगे सबसे पहले बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। तो पेज नंबर 79 में देखें, biosphere reserve. Children along the Professor Ahmad and Madhav ji enters the biosphere reserve. जो बच्चे हैं वो प्रोफेसर अहमद और माधव जी के साथ रिजर्व एरिया में इंटर होते हैं, वहाँ प्रवेश करते हैं। Madhav ji explains that, Madhav ji explain करते हैं, biosphere reserves are the areas meant for conservation of biodiversity. Biosphere reserve का जो आ, मतलब है वो क्या है? Are the areas meant for conservation of biodiversity. Bio biosphere reserve से कहने का मतलब ये है कि एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर जीव जंतु, पेड़ पौधे और जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनका क्या किया जाता है, उनका कंजर्वेशन किया जाता है। ऐसे क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, बायो बायोस्फीयर रिजर्व बोलते हैं। As you are aware that biodiversity is the variety of plants, animals and micro organism generally found in an area. हम इस बात से जान को बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो बायोडाइवर्सिटी है वो क्या है, is the variety of plants. ये क्या है, ये प्लांट्स की वैरायटी है, प्लांट्स, एनिमल्स और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो जो पेड़ पौधे, जीव जंतु और जो सूक्ष्म सूक्ष्म जीव होते हैं उनकी वैरायटी है जो ऐसे एरियाज में, ऐसे क्षेत्रों में पाई जाती है। The biosphere reserves helps to maintain the biodiversity and culture of that area. जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो क्या करता है, help to maintain the biodiversity and culture of that area. वो मेंटेन करके रखता है बायोडाइवर्सिटी और उस एरिया के कल्चर को मेंटेन करके रखता है। ठीक है, अब बायोस्फीयर रिजर्व में also contain other protected areas in it. जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसमें और भी बहुत सारे प्रोटेक्टेड एरियाज आते हैं। ठीक है, वो कौन-कौन से सुरक्षित क्षेत्र हैं? प्रोटेक्टेड एरिया मीन्स सुरक्षित क्षेत्र। The Pachmarhi biosphere reserve consist of one national park. जो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है वो कंसिस्ट करता है, यानी वहाँ पर है आपका एक नेशनल पार्क जिसको हम क्या बोलते हैं, Satpura, and two wild life sanctuaries, और दो आपका आ, क्या है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, बोरी और पचमढ़ी बोलते हैं। ठीक है, फ्लोरा एंड फौना, वनस्पति एवं जीव। As the children walk around the biosphere reserve they appreciate the green wealth of the forest. जो बच्चे बोझो और पहेली के साथ आपका बायोस्फीयर रिजर्व में गए थे, वो क्या करते हैं, वो अप्रिसिएट करते हैं। जब वो उन जंगलों की हरियाली को देखते हैं तो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, बहुत ज़्यादा उत्साहित होते हैं। They are very happy to see tall teak trees and animals inside the forest. वो बड़े खुश होते हैं जब वो देखते हैं बड़े बड़े सागौन के पेड़, टीक ट्रीज से कहने का मतलब है सागौन के पेड़, and animals inside the forest, और जंगल के अंदर जो जानवर हैं उनको देखकर, जीव जंतुओं को देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। Suddenly Paheli finds a rabbit and wants to catch it. तभी उसी समय पहेली क्या करती है, एक खरगोश को देखती है और उसको पकड़ना चाहती है। She starts running after it, तो वो उसको देखकर उसको पकड़ने के लिए दौड़ती है। तभी प्रोफेसर अहमद स्टॉप हर, जो प्रोफेसर अहमद हैं उसे रोक लेते हैं। He explains that animals are comfortable and happy in their own habitat. Professor Ahmad Paheli से कहते हैं कि जो खरगोश है वो अपने, अपनी जो शैली है, जीवन शैली है, उसमें वो खुश है, ठीक है, उसको किसी प्रकार का डिस्टर्ब नहीं करो, मतलब अगर हम उसको डिस्टर्ब करेंगे, हम उसको पकड़ेंगे तो वो डरेगा हमसे, ठीक है, और वहाँ से भागने की कोशिश करेगा और वो अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करेगा। तो इसलिए वो क्या, प्रोफेसर अहमद जो है पहेली को मना कर देते हैं कि भाई आप उसको नहीं पकड़ो। आगे देखें, Madhaji explains that some animals and plants typically belong to a particular area. Madhaji बताते हैं कि कुछ एनिमल, जानवर और कुछ पौधे क्या करते हैं, typically belong to a particular area, एक फिक्स एरिया में पाए जाते हैं। The plants and animals found in particular area are termed flora and fauna. और ये जो पर्टिकुलर एरिया होते हैं जहाँ पर आपका पौधे और ये जीव जंतु पाए जाते हैं, तो जहाँ पर ये जो प्लांट्स पाए जाते हैं उस, उस क्षेत्र को बोला जाता है फ्लोरा, और जहाँ पर ऐसे जीव जंतु पाए जाते हैं उनको बोला जाता है आपका फौना, ठीक है। आगे देखिए, एंडेमिक स्पेसीज। एंडेमिक स्पेसीज क्या है देखें। Soon the group quietly enters the deep forest. पूरा ग्रुप जो है शांतिपूर्वक जंगल के अंदर जाता है। Childrens are surprised to see very big squirrel. जो बच्चे हैं वो क्या रहते हैं, वो अचंभे में पड़ जाते हैं बहुत से, बहुत सी, बहुत बड़ी गिलहरी को देखकर। This squirrel has a big fluffy tail, और इसके सर में क्या होता है, एक मतलब ताज टाइप का होता है, ठीक है। They are very curious to know about it और जो बच्चे होते हैं वो इसे जानने के लिए बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं, बहुत ज़्यादा उत्साहित होते हैं कि माधव जी उनको कुछ इस बारे में बताएँ। तो Madhav ji tell tells them that this is now known as the giant squirrel and is endemic to this area. जो हम ये बड़ी सी गिलहरी देख रहे हैं इसको बोलते हैं आपका जियांट स्क्वायरल, ठीक है, बड़ी गिलहरी, and is endemic to this area, और वो इसी एरिया में पाई जाती है, ठीक है। आगे देखें, endemic species are those species of plants and animals which are found exclusively in a particular area. जो एंडेमिक स्पेसीज हैं, ठीक है, वो कहाँ पाए जाते हैं? आर दोज स्पेसीज, वो ऐसी स्पेसीज होती हैं प्लांट्स और एनिमल्स की which are found exclusively in a particular area, यानी पेड़ पौधों की, जीव जंतुओं की ऐसी प्रजातियाँ जो एक पर्टिकुलर एरिया में, एक फिक्स एरिया में पाई जाती हैं, उनको एंडेमिक स्पेसीज कहते हैं। They are not naturally found anywhere else, ये हर जगह नहीं पाई जाती हैं। A particular type of animal और plant may be endemic to a zone, a state और a country. A particular type of animal और plant may be endemic to a zone, a state और अ कंट्री। इसका कहने का मतलब ये है कि जो इस टाइप के जीव जंतु या प्लांट्स होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, वो क्या होते हैं? Plant may be endemic to a zone, वो एक जोन में आते हैं, एक क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। और क्या होता है, वो किसी आपका स्टेट का या कंट्री का वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया होता है, बहुत इन बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र होता है जहाँ पर वो सारी चीज़ पाई जाती हैं और ऐसे ही क्षेत्रों का संरक्षण किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर किसी भी प्रकार का गैरकानूनी काम करना, जीव जो जंगली जीव हैं उनका शिकार करना, हर एक चीज़ क्या रहती है, प्रतिबंधित रहती है। यहाँ पर पेड़ों की कटाई भी नहीं की जा सकती, कुछ भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ पर हर, हर एक चीज़ क्या रहती है, गैरकानूनी रहती है। आगे देखें, Madhaji shows sal and wild mango as two examples of the endemic flora. देखें यहाँ पर आप ये फिगर में देख रहे हैं कि जो माधव जी हैं उन्हें जो जंगली आपका आम का जो पेड़ है और जो साल का पेड़ है उसको दिखाते हैं बच्चों को। ओके, आगे देखेंगे बाइसॉन या बिसॉन, इंडियन जियांट स्क्वायरल, ये क्या है, भारतीय सबसे बड़ी गिलहरी है, और flying squirrel are endemic fauna of this area. इस क्षेत्र में पाई जाने वाली भारत की सबसे बड़ी गिलहरी बिसॉन और उड़ने वाली गिलहरी यहाँ पाई जाती हैं। Professor Ahmed explains that the destruction of their habitat प्रोफेसर अहमद एक्सप्लेन करते हैं कि जब डिस्ट्रक्शन होता है तो उसकी वजह से ये जो जीव जंतु रहते हैं इनका जो क्षेत्र है वो क्या होता है, डिक्रीज़ होता रहता है, कम होता रहता है, जिसकी वजह से इनकी प्रजाति जो है वो क्या समाप्त होने की कगार में पहुँच, पहुँच रही है। Of their habitat, increasing population and introduction of new species may affect the natural habitat of endemic species and endanger their existence. तो बढ़ती आबादी और जो क्या कहते हैं न्यू स्पेसीज के आने की वजह से जो पुरानी जो स्पेसीज हैं उस पर इसका इफ़ेक्ट पड़ रहा है और इनके समाप्त होने की जो संभावनाएँ हैं वो क्या होती जा रही हैं, इनके स्थायित्व की संभावनाएँ वो कम होती जा रही हैं धीरे धीरे करके। आगे देखिए स्पेसीज, जो ये प्रजातियाँ पाई जाती हैं वो क्या हैं। Species is a group of population which are capable to interbreeding. जो प्रजातियाँ होती हैं वो क्या रहती हैं, is a group of population, वो जनसंख्या का एक ग्रुप है which are capable of interbreeding, जो इंटरब्रीडिंग करने का आ, मतलब आ, अपनी ऐसी संतान पैदा करने की क्षमता रखते हैं। This means that the members of a species can reproduce fertile offspring only with the members of their own species and not with members of other species. यानी इसका मतलब यह है कि the members of a species, जो इस टाइप के जो स्पेसीज के मेंबर्स होते हैं, can reproduce fertile offspring, वो प्रजनन क्रिया के द्वारा जो है अपने ही टाइप के अपने ही मेंबर्स के साथ प्रजनन करके अपनी ही जैसी स्पेसीज को जन्म देते हैं, ना कि जो अन्य स्पेसीज हैं उनके साथ रिप्रोडक्शन करके नई स्पेसीज देते हैं। Members of a species have common characteristics, जो एक स्पेसीज के जितने ही मेंबर्स होते हैं उनमें क्या होती है, कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाती हैं, यानी कि उनकी जो विशेषताएँ होती हैं सबकी क्या होती हैं, एक जैसी होती हैं। जैसे शेर है, शेर की जो प्रजाति है उसमें मतलब शेर में जितने भी आते हैं यहाँ पर उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, उनकी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो सारी की सारी एक जैसी होती हैं। वो दिखने में भी एक जैसे होते हैं, उनका उनकी आवाज़ एक जैसी होती है, हर एक चीज़ उनकी एक जैसी होती है। तो कहने का मतलब यह है कि जो एक टाइप की जो स्पेसीज होंगी उनकी सारी की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, कॉमन होती हैं, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कॉमन होती हैं। ओके।